दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है आपको, zero two three five eight ten ऐसी सीरीज दिया हुआ है, बट मुझे कुछ यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अगर इस थ्री, इस जीरो में अगर मैं थ्री प्लस करूँ तो मेरे पास थ्री आएगा, इस थ्री में अगर मैं फाइव प्लस करूँ तो मेरे पास एट आएगा, और इस एट में अगर सेवन प्लस करूँ तो मेरे पास फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन में अगर मैं नाइन प्लस करूँ तो ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर में अगर मैं इलेवन प्लस करूँ तो थर्टी फाइव आएगा। तो सेम एज ऑन टू में अगर मैं थ्री प्लस करूँ तो मेरे पास फाइव आ रहा है, फाइव में अगर मैं, मैं फाइव प्लस करूँ तो मेरे पास टेन आएगा, टेन में अगर मैं सेवन प्लस करूँ तो मेरे पास सेवनटीन होना चाहिए यहाँ पर, और सेवनटीन में अगर मैं नाइन प्लस करूँ तो मेरे पास कितना ट्वेंटी सिक्स होना चाहिए, ट्वेंटी सिक्स, यानी कि कहीं ना कहीं मेरा जो आंसर है वो एटीन ही होगा, क्योंकि रॉन्ग वन फिगर तो एटीन ही है, यानी ऑप्शन जो ए होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।